तो जब हम अपने घर को design करते हैं, तो हर छोटी सी छोटी चीज को हम design करते हैं एक चीज हमारी हमेशा पीछे रहा जाती है और वो क्या होती है? वो होती है हमारे door के design और जब हम door के design को करने लगते हैं, तब तक हमारी mental capability अतनी बचती नहीं है कि हम door को कैसे design करें तो don't worry आज की इस वीडियो में मैं आपको दोर के डिजाइन सिखाने वाला हूँ कि आप अपने घर के existing घर में या फिर अगर अपना घर नया बना रहे हैं तो उसमें दोर के डिजाइन और कोड्स भी बताऊंगा कि वो कौन से कलर कोड्स है तो आपको मार्केट में जाना है, सिफ कोड बताना है और वो में आपके पास आ जाएगा और आप अपने घर के डोस को खुद से डिजाइन एंड एक्जीक्यूट करवा पाऊगे तो आए ये वीडियो को शुरू करते है नमश्कार दोस्तों स्वागत है में चलें इंट कोच पे और मैं हूँ आपके इंट कोच एंट इंट बिल्डिंग कंसर्टेट मनी सहरावाज जाओंगा बजट आपका डिजाइन हमारा और कॉन्ट्रेक्टर आपका इंजीनियर हमारा और इससे पहले कि आप वीडियो में खो जाएं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना और साथ की साथ ये एक मैसिज मैं देना चाहता हूँ डिरेक्ट मैसिज ये उन लोगों के लिए हैं जो मेरे वीडियो के कंटेंट को टोटली कॉपी करके अज इस उसको प्रेजेंट कर रहे हैं तो यार जो मैं ये वीडियो बनाता हूँ न इसके पीछे बहुत मैनत और बहुत ही बड़ी थेरीज होती हैं और जब आज मैंने वीडियो बनाई है जिसमें मैं बहुत असान तरीके साब को बता दूँगा कि दोर के डिजाइन कैसे करने होते हैं इसमें बहुत मैनत लगती है कुछ यार अपना लाओ कब तक कॉपी करो तो जब भी हम दोर को डिजाइन करते हैं तो उसमें सिर्फ दो पेरामिटर इन्वाल्व रहते हैं और वो दो पेरामिटर क्या होते हैं सबसे पहला होता है हमारा color और दूसरा होता है हमारा design अगर आपने color पता लगा लिया अपने existing घर या अपने existing theme के हिसाब से तो design के ओपर आप कोई भी color करो सारे match होते चले जाएंगे जिसमें design plus color दोनों एक theme की symmetry में match हो जाएंगे तो सबसे पहले जो step 1 चूज किया जाता है वो होता है color तो आप बताओ अगर आप अपने door का color चूज करने जा रहे हो तो किस से match करोगे क्या आप floor के color से match करोगे या wall के color से match करोगे वीडियो को pause color comment करके बताओ क्योंकि आगर वीडियो बहुत solid बनने वाले क्योंकि मैंने अपने team की दुख़ए तो बागली होगे तो I hope आपने comment किया हुआ तो अब मैं आपको बताता हूँ वो trick ये है कि आप सिर्फ और सिर्फ दो ही color चूज कर सकते हो अपने door पे आप सोच रहे है तो वो trick ये है कि आपकी वाल का जो भी color होगा वो आपको अपने door पे करना है option 2 आपके room के अंदर जो भी color second majority में होगा तो जो दूसरा color majority में होगा वो आपको अपने दरवाजे पे कर देना है यही एक simple trick और जो third option है वो है कि आपकी wall का color and second जो majority color है उसको combine करके आप अपने door के color को choose कर सकते हो तो यह explain करने के लिए चलते हैं सीधा अपने laptop की screen पे तो अब यह मान के चलते हैं जहां से भी photo ली गई है वहाँ पे जो wall का color है वो white है और दूसरा जो majority में color है वो दो color हो सकते हैं एक जो यह मुझे brown color दिखाई दे रहा है और दूसरा जो यह beige और grey के बीच का color है जो यहां bed पे दिखाई दे रहा है wall पे दिखाई दे रहा है और नीचे जो यह rug डला हुआ है इसके अंदर भी दिखाई दे रहा है तो हमारे दो majority colors इसमें से एक choose हम कर सकते हैं वो मैं जो choose करूँआ वो मैं करूँआ brown color अब मेरे पास दोन option है या तो मैं wall के साथ उस color को white merge कर सकता हूँ otherwise मैं दूसरा जो color है वो brown ले सकता हूँ और तीसरा मैं इन तीनों का combination भी कर सकता हूँ तो यह तो मैंने explain कर दिया अब जरा आपका test ले लेते हैं कि आप interior designer बने या नहीं बने तो moving on to next photo अब इसमें बताइए कि कौन सा color primary है again हम यह मानक चल रहे हैं कि walls पे हमारा color white है तो neck एक जो color हो गया वो होगा हमारा white second color कौन सा है चलो choose करो second color हमारा हो सकता है अब यह आप comment में करके बताना photo मैंने यह देख लिया नीचे मैंने second, third, fourth and fifth ऐसे पाँच photos मैंने यह आपे ढाले हैं पाचों के answer मैंने description में लिख दिया हैं अब आप अपना test खुछ से ले लो next हो गई है यह थोड़ा सा ध्यान रखना भई यह थोड़ी सी tricky photo है और last photo है यह तो देखा किता था simple बन गए आप interior designer तो अपना तो vision यह यह है यार इंडिया का हर गर दिखना चाहिए सुन्दर तब सीधा jump करते हैं हम उस पे जो मैंने आपको promise किया था लेटस trending designs क्या है और वीडियो को पूरा देखना तो वीडियो के आखरी में मैं आपको ऐसे material से introduce कराने जा रहा हूँ जो आपके door के budget को 50% कम कर देता है तो इसमें मैं आपको door के जो designs दिखाने वाला हूँ एक है animal matte finish जो मेरा favorite है जिसमें budget जो है बहुत कम लगता है और डर जो है बहुत ही बढ़िया दिखाई देता है तो सबसे पहले animal matte finish की कुछ फोटोस देखो दूसरा जो आता है वो होता है laminate finish door भाई लaminate में ना सबसे पहले तो यह फोटो देख वाया है यह तो कभी मर्कतर वाले ना बहुत ही गंदा लगता है और दूसरा वो door skin और door membrane आता है बहुत गंदा लगता है वो बिल्कुल नहीं कराना है तो आपको जो second कराना है laminate लेना है आप same finish में ले सकते हो तो एक चीज़ का ध्यान रखना कि जो उसके grain से महमिशा सीध रहे horizontal भी रख सकते हो बट बहुती rare cases में रखना वो design के उपर ऐसे depend करता है तीस राज जो आप dual combo में जा सकते हो जैसे कि मैंने बताया था कि first color second color का mix up करके आप उसको design कर सकते है यह रही उसकी कुछ photos तीसरा आता है हमारा वीनियर फिनिश भाई वीनियर ना personally मेरा वुट का उता टेस्ट नहीं है लेकिन वीनियर में कुछ particular ऐसे designs है जिसके grains देखने में भाई क्या लगते है मतलब कि ऐसा लगता है यार क्या बनाया बंदे ने सारा पैसा लगता दर्वाजों में डाल दिया और इसके lemonade भी आते है तो आप polish के घच्चे से भी बढ़ सकते हो आप देखते हैं की कुछ photos अब इन सारे doors बे कुछ कुछ आप अपने आप से on कर सकते हो जैसे कि टी profile हो गया gold strip हो गया या फिर आप इस mirror डाल सकते हो लेकर डाल सकते हो अब यह सारा design का खेल है यह internet पर आपको 1000 photos मिल जाएंगी वहां से आप यह देख सकते हो color कैसे select करना वह मैंने अपको बता दिया और अब आता है वह वह वाला material यह है fluted laminates जो की royal touch company लेके आई है यह marino में भी आती है और यह laminates इतनी प्यारी है कि यार मतलब सबसे मेले photo देखो अब होता क्या था कि lures और fluted panel SDHMR बे बनते थे उस पे deco या PU करना पड़ता था जिसकी वज़े से खर्चा जो है पैनलिंग का वह आठ सो से हजार उपे पर स्कूर फिट पढ़ जाते हो लेकिन लेकिन फ्लूटिड लेमिनेट के के केस में ऐसा नहीं है और सीधा हमारी कॉस्ट तो फ्लूटिड लेमिनेट को भी आप अपने दर्वाजे पे लगा सकते हो जो डिजाइन आपने इस आप से सेलेक्ट कर सकते हो और फ्लूटिड लेमिनेट के कुछ शेड्स में आपको गोड मुझे बैस लगते जो यूनिवर्सल है अर कलर में जा सकते हैं क्योंकि हम दिवारों पर वाइट या पेस्टिल कलर तो लेते ही लेते हैं तो लेट्स हेले तो I hope guys आपको एफ वीडियो पसंद आया होगा और ट्रिक अच्छी लगी हो तो comment करके ज़रूर बजाना तो मिलते हैं next वीडियो में जो की community tab पे आजाएगा options हो जाएगे जिस पे आप ज़्यादा वोड़ दोगे उस पे हम वीडियो मिलते हैं Till then goodbye and take care हुआ हुआ है